Hey guys and welcome back to your channel movie. First of all आप सभी को मेरा दिल से thank you for supporting me. आज हम बात करेंगे एक ऐसी हॉरर सस्पेंस मूवी के बारे में जिसमें एक छोटे गांव के सारे शैतानी राज खुलने वाले हैं। अगर आपको जानना है कि ये इतनी अपीलिंग क्यों है तो चलिए देखते हैं। नॉर्वे का एक छोटा सा गांव जिसमें वहाँ रह रहे लोगों को काम पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन हर रोज़ इनके लिए दावत थी। महंगे लजीज खाने और पैसों की कोई कमी नहीं। क्या है इनका राज? ये सब आते हैं उनके पेट से, यानी कि उनके पालतू जानवरों से। इस कहानी को सुनने के बाद आपको पता चलेगा इसका राज। तो let's start. शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट दिखाना ना भूलें। With that said, let's start. बहुत सारा कर्ज होने के बाद लियोन की फैमिली को शहर से एक छोटे गांव में मूव करना पड़ता है। जिस घर में ये लोग रहने वाले थे, लगता है बहुत वक्त से खाली पड़ा था। लियोन की वाइफ मॉली को शहर पसंद था। जब उसे सडनली लियोन के साथ इस छोटे गांव में आना पड़ता है, वो बिल्कुल भी खुश नहीं थी। कार से उतरते ही वो लियोन से झगड़ने लगती है, मैं एक सिटी गर्ल हूँ, इस छोटे गांव में मैं कैसे रह सकती हूँ? जिस पर लियोन उससे एक ही बात कहता है कि अगर तुमने इतने खर्च ना किए होते और हर जगह हमारे उधार ना लगे होते तो हम इस जगह नहीं आते। जब ये दोनों झगड़ा कर ही रहे होते हैं, एक ओल्ड कपल वहाँ पर आती है और उन्हें ग्रीट करती है। कपल के पास एक काली बिल्ली रहती है जिसे बूढ़ी औरत बिना रुके ही सहलाती रहती है और वो बूढ़ा आदमी भी काफ़ी अजीब बातें करने लगता है। ये दोनों लियोन के घर के साफ सफाई में मदद करने के ऑफर करते हैं। मॉली को ये दोनों ठीक नहीं लगते और उसे एक अजीब फीलिंग आ रही थी, लेकिन क्या ये उसे पता नहीं चलता। कन्वर्सेशन के बाद पूरी फैमिली घर के अंदर चली जाती है। मॉली जब खिड़की से बाहर देखती है, वो ओल्ड कपल अब भी बाहर खड़े हुए उन्हें ही देख रहे थे। ओल्ड कपल को ऐसा करता देख मॉली थोड़ी घबरा जाती है। वो लियोन से कहती है कि लगता है शायद वो ओल्ड कपल थोड़े पागल थे, लेकिन लियोन ये सारी बातें बेतुकी बताता है और मॉली को ज़्यादा ओवर रिएक्ट करने ना बोलता है। दूसरा दिन और भी अजीब होने वाला था। ये लोग देखते हैं कि कल वाले ओल्ड कपल ने पूरे गांव के लोगों को अपने साथ ही बुला लिया था। सब लोग इनके घर की साफ सफाई करने आए थे। मॉली के दिमाग में ये देखकर तीन सवाल आते हैं। पहला, आज आज एक वर्किंग डे था, यानी कि आज कोई छुट्टी का दिन नहीं था, तो ये सब लोग अपना काम छोड़कर कैसे आ सकते हैं। दूसरा ये कि हर कोई वहाँ पर उनकी मदद करने आया था, सुनने में ही अजीब लगता है, क्या ये लोग सच में इतने अच्छे थे? और तीसरा कि हर किसी के पास एक पेट यानी कि पालतू जानवर क्यों है। सफाई के बाद सब मिलकर एक छोटी पार्टी करते हैं। हर कोई अपने घर से एक एक लजीज खाना लेकर आया था। लियोन अपने पड़ोसियों से पूछता है कि तुम कौन सा मांस पका रहे हो, ये तो बहुत लजीज है। आंसर था कोबे बीफ। लियोन थोड़ा चौंक सा जाता है, वाह इतना महंगा गोश्त, जिस पर सारे पड़ोसी उसे इग्नोर करके अपना काम करने लगते हैं। मॉली दूर से ही सब कुछ देख रही थी। हर किसी के पास एक पेट था, कुछ के पास बिल्ली, किसी के पास डॉग और कुछ ने तो घोड़े भी रखे थे। सभी अपने पेट को बहुत ही ज़्यादा केयर कर रहे थे, कुछ ज़्यादा ही कर रहे थे।
अब दो औरत मौली से बात करने लगते हैं। वो दोनों उससे कहते हैं कि अगर उसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो उनसे कहे। मौली से अब रुका नहीं जाता, उनसे पूछ ही लेती है, यहाँ पर हर किसी के पास एक पेट क्यों है? ये सुनकर दोनों औरत थोड़ा हिचकिचा सा जाते हैं। थोड़ी देर बाद उनमें से कहती है कि यहाँ पर ये नॉर्मल है, जिस पर दूसरी औरत एक और लाइन ऐड करती है, शायद इनसे कुछ काम हो हम सबको। इस पल दूसरे औरत का एक्सप्रेशन थोड़ा बदल सा जाता है, जैसा कि गलती से ना चाहते हुए भी उसने एक राज बयां कर दी हो। अब रात हो चुकी थी, लेकिन मौली अब भी उन सवालों से घिरी हुई थी। वो अपने पति से उस अजीब लाइन के बारे में बताती है, पेट से क्या मिलेगा इन्हें, लेकिन लियोन को कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती। उसके मुताबिक इस गांव के लोग बहुत अच्छे थे, ये कोई बुरी बात तो नहीं थी। लेकिन वो मौली को तसल्ली देना चाहता था, इसलिए वो मौली से प्रॉमिस करता है कि जल्दी वो लोग शहर में वापस चले जाएंगे। मौली खुश हो जाती है, सच में? हाँ सच्ची, बस पाँच छः साल और, और हम सारे कर्ज चुका कर शहर लौट जाएंगे। मौली ये सुनकर शौक हो जाती है, वो अंदर ही लियोन से नाराज़ हो जाती है। दूसरे दिन सुबह मौली एक्सरसाइज कर रही थी। दूर से ही वो कल वाली उन्हीं दो औरतों को चुपते छुपाते जंगल के अंदर जाते देखती है। वो क्यूरियस हो जाती है और वो भी उनका पीछा करने लगती है। वो देखती है कि वो दोनों जंगल के बीच एक पत्थर के पास रुक जाते हैं। अपने बिल्ली को औरत उसी पत्थर पर रखती है और दूसरे हाथ से एक चाकू निकालकर बिल्ली को मार डालती है। ये देखकर मौली बहुत ही घबरा जाती है। वो वहाँ से भागना चाहती थी, लेकिन उससे पहले ही वो दोनों औरत उसे देख लेते हैं। वो दोनों उसे शांत करते हैं और उसे इस गांव का एक सीक्रेट शेयर करते हैं। अगर तुम अपने पेट को सैक्रिफाइस करोगे तो तुम लॉटरी जीत सकते हो, तुम करोड़पति बन सकते हो। मौली ने अपने आंखों से ही उन्हें उस बिल्ली को मारते हुए देखा था, इसलिए वो लोग ये सीक्रेट उससे शेयर कर देते हैं ताकि ये बात गांव से बाहर ना निकले। पता चलता है कि जिस पत्थर के पास ये दोनों रुके थे, दरअसल वो एक सैक्रिफिशियल स्टोन था जो कि वाइकिंग्स के वक्त का था। उस वक्त अगर किसी को भी लकी बनना था तो उस पत्थर पर जानवरों की बलि देते। कभी-कभी तो वो लोग इंसानों को भी बलि देते थे, ऐसा इन गांव वालों का मानना था। लेकिन चार साल पहले कुछ ऐसा हुआ जिससे ये लोग इस लेजेंड पर बिलीव करने लगे थे। चार साल पहले गांव के एक आदमी के कुत्ते को कैंसर हो गया था। उसकी मौत पक्की थी। वो अपने डॉग को जंगल में ले जाता है, जहां पर उसी पत्थर पे वो अपने डॉग को शांति से मरने के लिए छोड़ देता है। मगर तभी कुछ ऐसा हुआ जिससे इन सबको इस राज का खुलासा हो जाता है। दूसरे ही दिन उस कुत्ते के मालिक को दो करोड़ की लॉटरी लग जाती है। वो कहानी सच थी। खबर आग की तरह पूरे इलाके में फैल जाती है और सब लोग वहाँ पर एनिमल सैक्रिफाइस करने लगे थे। ये था राज जिसकी वजह से यहाँ पर सारे लोग पेट्स रखते थे। लेडी इसी के साथ उसे वार्न करते हुए कहती है कि स्टोन ऑफ सैक्रिफाइस तुम्हें बहुत ही लालची बना देती है, इतना कि इंसान खुद पर काबू नहीं कर पाता। अगर तुम केयरफुल नहीं रहोगी तो वो तुम्हें बर्बाद कर देगा। घर पहुंचते ही मौली खुद को अब और नहीं रोक पाती और सैक्रिफिशियल स्टोन के पास एक छोटे चूहे को लेकर पहुंच जाती है। हथौड़े से एक बार और चूहे के चीथड़े उड़ जाते हैं।
यहाँ से वो एक स्टोर पर जाकर एक लॉटरी टिकट खरीद लेती है। पूरे एक्साइटमेंट के साथ जब वो लॉटरी टिकट स्क्रैच कर रही थी, अचानक ही उसे बहुत ही गिल्ट फील होने लगा था कि कुछ पैसों के लिए उसने इतना घिनौना काम किया था। वो लॉटरी जीत गई थी, लेकिन बस पचास रुपये, इससे तो टिकट के पैसे भी नहीं निकले। उसे बहुत ही गुस्सा आता है। वो खुद को चीटेड फील कर रही थी। गुस्से में ही वो उन दो औरत के पास जा पहुंचती है और उनसे सारी बात बयां करती है। सब सुनने के बाद वो दोनों उससे एक और सीक्रेट रिवील करते हैं। SACRIFICE का इनाम इस पर डिपेंड करता है कि वो तुमसे कितना करीब है। SACRIFICE जितने तुम्हारे करीब होगा, जिससे तुम जितना ज़्यादा प्यार करते हो, उसके बदले तुम्हें उतना ही ज़्यादा इनाम मिलेगा। यही रीज़न था जिसकी वजह से सब लोग अपने पेट्स को यहाँ पर इतना ज़्यादा प्यार दिखा रहे थे। मॉली कुछ सोचते हुए चुपचाप यहाँ से अपने घर चली जाती है। अपने पति और बेटी को काम करते हुए देख उसकी नज़र उसकी बेटी के पालतू कुत्ते पर जाती है। वो कुत्ते को छिपाते हुए स्टोन ऑफ SACRIFICE के पास ले जाती है। इस बार मॉली अपने जैकेट से एक चाकू निकालती है और फिर एक और वार। इस बार उसके मुंह पर पहले से ज़्यादा खून लगा था। जल्द ही वो दोबारा स्टोर जाकर एक लॉटरी टिकट खरीद लेती है और अपने घर चली जाती है। इस बार उसने बहुत ही महंगी लॉटरी टिकट खरीदी थी। उसका लालच बढ़ गया था। उसके पति और बेटी उनके डॉग को हर जगह ढूंढ रहे थे। वो उसे भी उनकी मदद करने को कहते हैं, लेकिन वो अपनी तबीयत खराब होने का बहाना देकर घर पर ही अकेले रुक जाती है। टीवी के सामने वो लॉटरी टिकट के नंबर का वेट कर रही थी और अपना एक्साइटमेंट को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। टीवी पर नंबर्स आने लगते हैं। पहला नंबर था 17, दूसरा 46। मॉली खुशी से हंसने लगती है। नेक्स्ट था 3। यस, उसे अपनी खुशी पर काबू नहीं आ रहा था। चौथा नंबर था 44। वो अमीर होने के बहुत ही करीब थी। आखिरी नंबर प्लीज़ 16, लेकिन आखिरी नंबर आता है 27। वो लॉटरी हार जाती है। आसमान की ऊंचाई से वो सीधे ज़मीन पर आ गिरी थी। फिर से गुस्से में वो उन दो औरत के पास जा पहुंचती है। उनके वजह से ही उसने बहुत सारे पैसे गंवा दिए थे। मैंने अपनी बेटी के पेट डॉग को भी SACRIFICE कर दिया तुम्हारी बातों में आकर। फिर से मुस्कुराते हुए वो दोनों उससे कहती हैं कि क्या तुम उस कुत्ते से प्यार करती थी? नहीं, मगर मेरी बेटी तो करती थी। तो तुम्हारी बेटी को उसकी SACRIFICE करनी थी, ना कि तुम्हें। वो रानी बन जाती। जितना ज़्यादा प्यार हम उन्हें करेंगे उतना ही ज़्यादा हमें किस्मत मिलेगा उनके SACRIFICE करने पर, इसलिए तो हम उन्हें पालते हैं। ये सुनने के बाद मॉली का दिमाग दौड़ने लगा था। वो अमीर होना चाहती थी, फिर से शहर के उस ज़िंदगी को जीना चाहती थी। एक और SACRIFICE, बस एक और। यहाँ से मॉली सीधे अपने घर चली जाती है। वो अपने पति लियोन से सारी बात बयां कर देती है। उससे कहती है कि उनका डॉग मर चुका था। लियोन को अपने साथ डॉग की बॉडी को लेने के लिए बुलाती है।
वो भी ज़्यादा कुछ ना सोचते हुए जल्दी से उसके पीछे चले जाता है। अब दूसरे रूम से उनकी बेटी ये सब कुछ सुन लेती है। मॉली लियोन को लेकर स्टोन ऑफ सैक्रिफाइस तक ले जाती है। लियोन आगे बढ़कर जब कुत्ते की लाश को देख रहा होता है, इससे बिल्कुल अनजान कि मॉली उसके पीछे एक चाकू पकड़े खड़ी थी और इसी के साथ वो उस पर झपक पड़ती है। मॉली लालच में अंधी हो चुकी थी। वो स्टोन ऑफ सैक्रिफाइस को उसके पति की बलि देने जा रही थी, जिससे वो उस दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करती थी, जिसके बाद जो इनाम उसे मिलेगा उसकी सोच ही उसे थका देगी। पूरे पाँच साल बीत चुके थे इस रात को। एक रिपोर्टर बहुत बड़े कंपनी हार्टमैन फाइनेंशियल कंपनी के चेयरमैन से मिलने जाता है। चेयरमैन अपना पीठ दिखाए हुए कुर्सी पर था। क्या ये मौली थी जो अपने पति के बलि देने के बाद इतनी अमीर हो गई थी? चेयर धीरे से पलटता है। ये मौली नहीं थी, ये तो उसकी बेटी थी। वो एक सफ़ेद बिल्ली पकड़े थी जिसे वो प्यार से सहला रही थी। एंड अब हम जानेंगे उस रात की पूरी कहानी। जिस पल मौली लियोन को मारने ही वाली थी, उनकी बेटी वहां पर पहुंचकर उसे रोक लेती है। इसी में मौली अपनी बेटी को भी मारने लगती है। खुद को बचाने के लिए बेटी एक पत्थर से मौली के सर पर मारती है और मौली सीधे सैक्रिफिशियल स्टोन पर जा गिरती है। और गलती में अनजाने में ही सही उसने अपनी मदर का सैक्रिफाइस कर दिया और बदले में अब वो करोड़ों की मालिक थी। बट वेट, मूवी अभी ख़त्म नहीं हुई। मूवी के लास्ट पार्ट में जर्नलिस्ट उससे कुछ बातें कहता है, जिससे हमें पता चलता है कि उसकी मदर यानी कि मौली की मौत के एक साल बाद ही उसके फादर लियोन भी गायब हो गए थे। किसी को पता नहीं था कि वो कहाँ गए। आपको क्या लगता है क्या हुआ होगा और क्या है इसके पीछे का राज, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी ये मेहनत ज़रा सा भी पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो डू डिसलाइक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।